Hello everyone, welcome back to my YouTube channel, जहां पर हम आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं current affairs के वो इम्पोर्टेंट न्यूज़ जो कि हाल ही में सुर्खियों में बनी हुई थी और एग्जाम में आने की इनकी पॉसिबिलिटीज़ काफ़ी ज़्यादा होने वाली है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे सेट कर दीजिएगा, वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। तो देखते हैं पहले क्वेश्चन को क्या दिया गया उसमें आपसे और पूछा क्या गया है। हाल ही में अपनी नई पुस्तक my life in full work family and our future किसने लिखी है? तो पहला क्वेश्चन रिलेटेड है बुक एंड ऑथर से, जहां पे आपको बुक का नाम दिया गया है। बुक का नाम क्या है? My life in full work family and our future. और इसके ऑथर का नाम आपसे पूछा है कि किसने बुक लिखी है। तो देखिए स्क्रीन पे आपको चार ऑप्शंस दिख रहे होंगे, मेघना पंत, इंदिरा नूई, अमिताभ घोष, चेतन भगत। तो इन्हीं में से किसी एक राइटर ने ये बुक लिखी और आपको उसको गेस करना है। तो आप अपना आंसर गेस कर लीजिए, फिर हम देखते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, इंदिरा नूई। इंदिरा नूई ने बुक लिखी है my life in full work family and our future. तो ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट है बुक एंड ऑथर के पर्सपेक्टिव से, और करंट अफेयर में बुक एंड ऑथर के क्वेश्चंस अक्सर पूछ लिए जाते हैं और देखने को मिलते हैं, तो आप इसे ज़रूर से याद कर लीजिएगा। और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। हाल ही में नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन ने किस अभिनेता को भारत के लिए अपना ब्रांड एम्बेसडर नामित किया है? देखिए क्वेश्चन में दिया गया है आपको कि एक एसोसिएशन का नाम दिया गया है, उस एसोसिएशन ने इंडियन एक्टर को अपना ब्रांड एम्बेसडर चुना है। ठीक है, तो अब आपसे पूछा गया है कि कौन है वो, तो कौन सा एसोसिएशन है वो? नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन है जिसने इंडियन एक्टर को चुना है अपना ब्रांड एम्बेसडर। तो आपको उस ऑप्शंस दिए गए हैं, इन ऑप्शंस में चार इंडियन एक्टर हैं और इन्हीं में से कोई एक है जिनको ब्रांड एम्बेसडर चुन लिया गया है नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन का। तो देखिए ऑप्शंस हैं रणवीर सिंह, अक्षय कुमार, अजय देवगन, अमिताभ बच्चन। तो आप अपना आंसर गेस कर लीजिए, फिर हम देखते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा option A, Ranveer Singh. Ranveer, Ranveer Singh brand ambassador नामित कर लिए गए हैं नेशनल बास्केटबॉल एसोसिएशन से। तो ये क्वेश्चन भी स्पोर्ट्स के फील्ड में काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन होने वाला है, तो आप इसे याद कर लीजिएगा। और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। हाल ही में वेयर अबाउट नामक उपन्यास किसने लिखा है? तो देखिए ये क्वेश्चन आपके लिटरेचर से रिलेटेड है, तो ये भी एग्जाम पर्सपेक्टिव से भी इम्पॉर्टेंट हो जाएगा, आप इसे भी याद कर लीजिएगा। तो किस उपन्यास की बात हो रही है? वेयर अबाउट्स।
वेयर अबाउट्स नामक उपन्यास किसने लिखा है? तो आपको स्क्रीन पे चार नाम दिख रहे हैं, इन्हीं में से किसी एक ने वेयर अबाउट्स उपन्यास लिखा है, जिनका नाम आपको गेस करना है। तो देखिए ऑप्शंस क्या क्या दिए गए हैं, चित्रा मुदुगल, नासिर शर्मा, अरुंधति राय या फिर झुम्पा लाहिड़ी। तो आप अपना आंसर गेस कर लीजिए, फिर हम देखते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी, झुम्पा लाहिड़ी। झुम्पा लाहिड़ी ने उपन्यास लिखा है वेयर अबाउट्स, जो कि इम्पोर्टेंट है, आपके एग्जाम में आ सकते हैं, तो आप इसे याद करते चलिएगा। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को क्या पूछा गया उसमें। हाल ही में वन्य अन्वेषक पुरस्कार 2021 किसे दिया गया है? तो किस पुरस्कार की बात हो रही है? वन्य अन्वेषक पुरस्कार 2021। तो देखिए आपको स्क्रीन पे चार ऑप्शंस दिख रहे हैं, इन्हीं में से किसी एक को इस पुरस्कार से सम्मानित किया गया, जिसको आपको गेस करना है। देखिए ऑप्शंस क्या क्या दिए गए हैं, रिधिमा, दिया मिर्जा, डॉक्टर कृति कारंत या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आप अपना आंसर गेस कर लीजिए, फिर हम देखते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी, डॉक्टर कृति कारंत, जिन्हें वन्य अन्वेषक पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। आगे बढ़ते हैं, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। Question number five, question number five में आपसे क्या पूछा गया है? 19 अगस्त 2021 को केंद्र सरकार ने हथकरघा को बढ़ावा देने के लिए एक समिति गठित की है। इस समिति की अध्यक्षता कौन करेगा? तो किस चीज़ के लिए समिति इकट्ठा की गई है, गठित की गई है? हथकरघा। हथकरघा मतलब क्या होता है? हैंडलूम्स। हैंडलूम्स को बढ़ावा देने के लिए एक समिति का गठन हुआ है। उस समिति की अध्यक्षता कौन कर रहा है ये आपसे पूछा गया। और कब इसका गठन हुआ है? तो 19 अगस्त 2021 को केंद्र सरकार ने हथकरघा को बढ़ावा देने के लिए एक समिति का गठन किया। उस समिति के अध्यक्ष आपसे पूछे गए क्वेश्चन में स्क्रीन पे आपको चार ऑप्शंस दिख रहे हैं, इन्हीं में से कोई अध्यक्ष चुने गए हैं इस समिति के जिनका आपको पता लगाना है। ठीक, ऑप्शंस हैं सौरभ मिश्रा, सुनील सेठी, विजय शुक्ला, नितिन जैन। तो आप अपना आंसर गैस कर लीजिए, फिर हम देखते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, सुनील सेठी। सुनील सेठी को हथकरघा का को बढ़ावा देने के लिए एक सीमित से एक समिति गठित की गई, जिस समिति की अध्यक्षता सुनील सेठी कर रहे हैं, जो कि केंद्र सरकार के द्वारा 19 अगस्त 2021 को गठित की गई थी। ये क्वेश्चन भी इम्पोर्टेंट होने वाला है और देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। Question number six, ninety third Oscar 2021 पुरस्कार में किस गीत ने बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग्स का पुरस्कार जीता है? तो देखिए आपको चार गाने दिए गए हैं, इन्हीं में से किसी एक गाने ने नाइन्टी थर्ड ऑस्कर 2021 पुरस्कार में बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग्स का पुरस्कार जीता है। तो ऑप्शंस हैं Waka Waka, love you like you do, shape of you, fight for you. तो देखिए इसमें से करेक्ट आंसर कौन सा होगा? इसमें से correct answer option D, fight for you. Fight for you गाने को बेस्ट ओरिजिनल सॉन्ग्स का पुरस्कार दिया गया है नाइन्टी थर्ड ऑस्कर 2021 से। ठीक है, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। क्वेश्चन नंबर सेवन, हाल ही में हेलीकॉप्टर इंजन के लिए सिंगल क्रिस्टल ब्लेड किस संस्था ने विकसित किया है? तो क्या विकसित किया गया है? सिंगल क्रिस्टल ब्लेड किसके लिए? तो हेलीकॉप्टर इंजन्स के लिए सिंगल क्रिस्टल ब्लेड का विकसित किया गया। और पूछा क्या गया कि किस संस्था ने विकसित किया है, किस इंस्टीट्यूशन के द्वारा सिंगल क्रिस्टल ब्लेड बनाया गया। तो ये क्वेश्चन भी काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था हाल ही में। I hope आपको इसका आंसर आता होगा। तो देखिए ऑप्शन है आईआईटी कानपुर, डीआरडीओ, एचएएल या फिर नन ऑफ these. तो आप अपना आंसर गेस कर लीजिए, फिर हम देखते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, डीआरडीओ। हाल ही में डीआरडीओ ने हेलीकॉप्टर इंजन के लिए सिंगल क्रिस्टल ब्लेड विकसित किया है। ठीक, ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट था साइंस एंड टेक से, तो आप इसे याद कर लीजिएगा, एग्जाम पर्सपेक्टिव से काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है क्वेश्चन। देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को। हाल ही में किस बैंक ने अरुणाचल प्रदेश में यॉक पालन के लिए ऋण योजना को मंजूरी दी है? तो देखिए ऑप्शन है नाबार्ड, एडीबी, एचडीएफसी या फिर एसबीआई। तो आप अपना आंसर गेस कर लीजिए, फिर हम देखते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए, नाबार्ड। हाल ही में नाबार्ड ने अरुणाचल प्रदेश में यॉक पालन के लिए ऋण योजना की मंजूरी दी है। ठीक, देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साइड क्या पूछा गया। क्वेश्चन नंबर नाइन है, हाल ही में ला पाल्मा ज्वालामुखी में विस्फोट हुआ या किस देश में स्थित है? तो किस की बात हो रही है? ला पाल्मा ज्वालामुखी की। ये ज्वालामुखी में विस्फोट हो गया और यह किस देश में स्थित है? चार देशों के नाम आपको स्क्रीन पे दिख रहे होंगे, इन्हीं में से किसी एक देश में स्थित है ला पाल्मा ज्वालामुखी। तो देखिए ऑप्शंस कौन-कौन से दिए गए आपको, अमेरिका, स्पेन, जर्मनी, जापान। तो आप अपना आंसर गेस कर लीजिए, फिर हम देखते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी, स्पेन। हाल ही में स्पेन में स्थित ला पाल्मा ज्वालामुखी में विस्फोट हो गया। तो ये क्वेश्चन भी आपको जानना चाहिए, ये इन्वायरमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में पूछ सकता है और ये आपके लिए इम्पोर्टेंट है। ठीक है, तो ला पाल्मा ज्वालामुखी कहाँ स्थित है जिस पे विस्फोट हो गया है? तो वो ज्वालामुखी स्पेन में स्थित है। ठीक, आगे देखते हैं इस वीडियो के लास्ट क्वेश्चन को देखते हैं क्या पूछा गया है इसमें आपसे। हाल ही में भारत का पहला राज्य जिसने जीईपी इंट्रोड्यूस किया है, क्या इंट्रोड्यूस किया है? जीईपी ग्रॉस इन्वायरमेंट प्रोडक्ट, ठीक, इंट्रोड्यूस किया है। तो भारत का वो पहला राज्य कौन सा है जिसने जीईपी इंट्रोड्यूस किया है? आपको चार स्टेट्स दिए गए हैं इंडिया के और आपको इसी में से करेक्ट आंसर को गेस करना है। तो देखिए ऑप्शन हैं बिहार, केरल, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड। आप अपना करेक्ट आंसर गेस कर लीजिए, फिर हम देखते हैं इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। तो देखिए इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी उत्तराखंड। हाल ही में उत्तराखंड भारत का पहला राज्य बन गया है जिसने जीईपी मतलब ग्रॉस इन्वायरमेंट प्रोडक्ट इंट्रोड्यूस किया है अपने स्टेट में। आई होप आपको क्वेश्चंस पसंद आ रहे होंगे, वीडियो अच्छी लग रही होगी। अगर आपको कोई फीडबैक देना है तो कमेंट सेक्शन खुला है, और अगर आपको बाकी चीज़ें भी पढ़ना और देखना है हमारे चैनल पे और कौन-कौन सी playlist चल रही है तो हम उन सभी playlist का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, आप जाके ज़रूर से चेक कर लीजिएगा। And please don't forget to like, share and subscribe to my channel. Thank you so much.